बालको च्छतिसगर की राजधानी राइपूर में विश्वस्तरिय विदान्त कैंसर चिकित साले एवं अनुसंदान केंद्र का निर्मान कर रहा है तेजी से निर्मान दिन केंद्र का अवलोकन राजधानी के अनेक पत्रकारों ने किया पत्रकारों ने बालकों के पहल की भरपूर सराहना की ये है बालकों का निर्माना धिन विश्व इस्तरिय वेदान्त कैंसर चिकित साला एवं अनुसंधान केंदर इस केंदर पर बालकों प्रबंधन 300 करोर रूपए निवेस कर रहा है इस केंदर में 360 बिश्तरों की सुविधा होगा जरूरत मंदों के उपचार के लिए टोपो थेरेपी, कीमो थेरेपी सहीत अनेक अत्याधूनिक सुविधाएं केंदर में उप्लब्ध होगी अत्याधूनिक सुविधाओं से लैस यह अस्पताल मध्य भारत छेतर में अपनी तरह का एक मात्रक केंदर होगा अस्पताल निर्माण का अलोकन करने हाल ही में राजधानी के अनेक पत्रकार परियोजना इस्थल पर पहुंचे परियोजना प्रमुक करनल बीनाई शर्मा सलाकार डॉक्टर आर्के चत्रुवेदी ने पत्रकारों को केंदर की सभी सुवधाओं और निर्माण की विश्चताओं से अउगत कराया अस्पिताल के विभिन पहलुओं से अउगत होकर पत्रकारों ने प्रसंता जाहिर की आज हमने विदानता समू करिये जो एक 36 गड़ को गौरव दिलाने वाले एक बड़ा प्रोजेक्ट जो आने वाला है उसके बारे में जानकरी ली हमें लगता है कि 36 गड़ जो अभी पिछले राजी के रूप में जाना जाता है मेरों को लगता है कि आने वाले दस वर्सों में इसका भविस नंबर वन राज की जो यहां हम कामना कर रहे हैं जिसके लिए प्रयास जारी है लगता है कि यह मिल का पक्थर साबित होगा केंसर के मरीज 36 गड़े नहीं आस पास के जो हमारी स्टेट है उडिसा है ज्यार खंड है बिहार है यह भी अभी उतने विकास नहीं कर पा हैं इन सब को भी यह रहत देने लिए आज हमने वेजानता ग्रूप के जो केंसर हस्पिटल है इसको विजीट किया विजीट करने से लगा कि स्वास्ते के छेत्र में 36 गड़ जो पिछड़ा हुआ है और कैंसर के मरीज जिस तरह से 36 गड़ में ही बढ़ रहे हैं उस हिसाफ जो देखा जाए तो अभी 36 गड़ में ऐसा हस्पिटल नहीं है जो सर्व संपर्ण यहां वो सारी शुईधाएं है चाहे वो MRI से संबंदित हो चाहे वो एकोलाजी से हो सारी चीजें यहां सारी शुईधाएं उफलब देखा है जो स्वास्ते के छेत्र में 36 गड़ जो पिछड़ा हुआ माना जाता है वो भी इसमें एक अच्छा शुईधाएं देगा यह हम माशूश करते हैं विरान्ता ने जिस धंग से 36 गड़ के राजधानी रैपूर में विश्विस्टरी कैंसर अस्पताल बनाने का फैसला किया है निस्टी तुरूप से हम इसका स्वागत करते हैं 36 गड़ के लोगों के लिए और मध्य भारत के लोगों के लिए इसका लाब हो यह सबसे अच्छी बात होगी कैंसर एक ऐसी बिमारी है जो मरीज के साथ साथ पुरे परिवार को तोड़ के रख देती है चाहे वो मांसिक रूप से हो शारेडी करूप से हो और आर्थिक रूप से 36 गड़ का जो मध्यम वर्ग है निम्न वर्ग है आम तोर पर जिसमें कैंसर के संभावना कुछ ज़्यादा बताई में जा रही है तो उनके लिए इलाज की सुविधा अच्छी बात हो ही हो जो हम अपेक्षा करते हैं काफी अच्छी चीज़ें बताई गई है आधुनी किस्तर की मशीने होंगी नई से नई टेकनलोजी हाँ आएगी रिसर्स सेंटर भी होंगे तो मैं चाहता हूँ कि 36 गड़ का जो वन छेतर है 36 गड़ में जो वन ओपज है उस वन ओपस से कैंसर के निदान के लिए क्या जड़ी बूटियां मिल सकती है यहां के जो वैद जिसको हम कहते हैं जो ग्रामीन इलाके हैं वहां से कैंसर के बारे में क्या हमको और संभावनाय प्राप्त होती है कैंसर के इलाज के लिए जैसे मैंने पढ़ा है मैंने सुना है कि चतिस गड़ में जो सदा सुहागिल का एक फूल होता है उसका जो सफेद वाला जो फूल है वो कैंसर के लिए बड़ा कारगर होता है अगर इसके साथ कैंसर के लिए चतिस गड़ के वनोशरियों पर भी अगर रिसर्च हो तो ये एक बहुत बड़ा काम होगा. कैंसर निसंदे इस समय पूरी नकेल भारत पर दुनिया में एक बहुत ऐसी बीमारी है जिस पर लगातार शोध और निशंधान हो रहा है और शक्तिस गड़ में भी ग्रासूट लेवल पर भी जो मामले सामने आ रहे हैं उससे हमारे शक्तिस गड़ के लोग भी काफी परशान में बाहर भी जाना पड़ता है ऐसे समय में वेदानता का यह जो प्रोजेक्ट है हम लोगों ने दिखा और उससे च्छतिस गड़ को काफी आसर जगी है कि आने वाले एक सालों एक साल में जो प्रोजेट कंप्लीट होगा तो च्छतिस गड़ के लोग का है यहां इलाज हो पर जिस तरह का काम चल रहा है जिस अंतरास्टी इस तरह पर इस अस्पताल को ले जाने की कोशिश है तो मुझे लगता है कि बाहर के लोग भी यहां आएंगे और च्छतिस गड़ को भी उसका लाग लेना और च्छतिस गड़ की एक नई पहचान वेदानता के माध्यम से दुनिया में बनेगी तो हम सब पत्रकारों की और से मैं हार्दिक शुपकामनाय देता हूं कि यह प्रोजेक्ट बहुत अच्छे से कंप्लीट हो और सरकार और समाज दोनों मिल करके जब साथ चलते हैं तो निसंदे प्रगती होती है और जो लक्ष है वेदानता का कि सिर कि कि आलाज ना हो परन की इंसर मुक्त च्थिस गड़ भी हम बनाएं तो उस दिशा में भी यह ऐस्पताल काम करेगा तो मुझे लगता है कि आने वाले समय में के इंसर का इलाज भी होगा और धीरे-धीरे च्थिस गड़ की और भी बढ़े यह सब हम सब लोग के भी यह यह मैं हार्दिक शुब कामनाय देता हूँ पूरी मीडिया की और से और सफ़ल हो और निसंदे सफ़ल होगा और चटीस गड़ आने वाले समय में कि इंसर मुक्त हो यह हम सब का भी सपना है यह बहुत अच्छा लगा कि 36 गड़ जैसे रिमोट एरिया में देदानता बालको की तरफ से यह जो प्रोजेक्ट लाया जा रहा है समझ लीजिए यह वक्त की एक ऐसी मांग है जिसमें नजाने कितने लोगों का भला होगा और सबसे बड़ी चीज यह है कि इस इलाके में इतनी हाई एक्यूपमेंट वाला हस्पिटल बन रहा है और जिसके लोग इतने समर्पित भाव से इस समझ लीजिए इस वीरान जगह में काम कर रहे हैं यह बहुत ही इंस्पिरेशनल बात ही वरना खास दोर पे जो फिदानता गूप के चेर में नादरनी अनील अगरवाल जी जिस तरीके से बेक्तिगत रूची लेके और इस काम को पूरा करा रहे हैं और अभी जैसा कि डॉक्टर चतुरवेदी जीने और डॉक्टर शर्मा ने ब्रीफ किया उससे लग रहा है कि लोग मन लगा के काम कर रहे हैं और उनके मन में कहीं ने कहीं यह भावना है कि एक अच्छा हॉस्पिटल टाटा मेमोरियल की तर्श पे बना हुआ एक उसी की कंपरेजन में सारे मानकों को पूरा करने वाला हॉस्पिटल यहां बने इसके लिए वो प्रयास कर रहे हैं तो यह चीज अच्छी लगती है और इस प्रोजेक्ट को हम किसी सरकारी प्रोजेक्ट से या किसी बनने वाले होटल या रेस्टोरेंट या किसी सेरगाह से तुलना नहीं कर सकते हैं यह एक ऐसा प्रोजेक्ट है जिसमें एक मिशन है जिसमें एक भावना है जिसमें एक कमिटमेंट नजर आता है मैं अपनी हादिक शुक कामना ही देता हुआ